दोस्तो हमारे फूतवी लाकों करोणों रहस्य में चीजों और स्थानों से भरी हुई है इन में से इनसान कुछ को तो पता लगा चुका है लेकिन अभी भी कुछ रहसे रहसे जिनके बारे में आस तक कोई पता नहीं लग पाया है आज मैं आपको एक ऐसे ही रहसे के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे जानकर आप हैरान रहे जाएंगे दरसलम बात कर रहे है दक्षिन अमेरिका में इंडीस परवत और प्रशान्थ महासागर के बिच स्तीत देश चिली की जा एक वीरान आइलेंड है जा करीब 900 रहसे में मूर्तिया सदियों से स्तापित है जिनके बनने के बारे में तमाम तरह की बाते की जाती है कि उन मूर्तियों को यहां क्यों बनाया गया इस रहस्य से अभी तक रहस्य का परदा नहीं हटा है इसके बारे में जानेंगे विस्तार से वीडियो के आगे में दोस्तो इस वीडियो के अंत में मैं आपको एक वाइरल वीडियो दिखाऊंगा जहां पर भालू के बच्चों को देखने के लिए एक आदमी ने कार रोकी तो उस आदमी पर अटाक करने के लिए कैसे उसकी मान ने दोड लगाई वो आप देखके हरान हो जाओगे दोस्तो इसके बारे में पूरे विस्तार से जानेंगे तो बिलकुल बने रही है दोस्तो इस आइलेंड का नाम है इस आइलेंड पर स्तापित मूर्तियों को मोही के नाम से जाना जाता है यह मूर्तिया लगबग सव टन वजनी और 30 से 40 पित लंबी है और इसमें सबसे खास बात यह है कि यह देखने में लगबग एक जैसी लगती है ऐसा लगता है जैसे सबी को एक ही साचे में डाला गया हो लेकिन एक जैसी इन मूर्तियों को बनाने का क्या रहसरा होगा इसे कोई नहीं जानता ऐसा माना जाता है कि पत्तर की यह मूर्तिया इत्ती मजबूत है कि हतोड से तोडने के बावजुद भी इन में से चूटी मूटी खरुच के लाग और कोई खस नुपसान ने पोस्ता इसके अलावा यहा कि मूर्तियों को लेकर यह सवाल भी पैदा होता रहा है कि इस आईलेंड पर जब मानव के रहने के कोई निशान नहीं मिले तो आखिरी मूर्तिया आई कहा से यही नहीं सेकड़ों की संक्या में मूझूद इन मूर्तियों के बारे में जानकर हर कोई हैरान रह जाता है हाला कि कुछ लोगों का मानना है कि सेकड़ों साल पहले इलियन्स इस आईलेंड पर आयोंगे और उन्हेंने ही इन मूर्तियों का निर्मान किया होगा लेकिन वो इनने बीच में ही छोड़ कर चले गए हाला कि यह सब मनगड़त बाते हैं लेकिन सच्चा ही क्या है इसके बारे में अभी तक कोई ने जान पाया है और ना ही कोई इसका टोस प्रमान किसी के पास महजूद है ऐसा भी कहा जाता है कि इन मूर्तियों को रापानुई कहे जाने वाले लोगों ने साल 1250 से 1500 के बीच में बनाया था जो इस्टर आइलेंड पर ही रहते थे इने बनाने के पीछे वज़ग क्या थी तो बताया जाता है कि इन मूर्तियों को उन्हें अपने पुर्वजों की याद और सम्मान में बनाया था लेकिन इन मूर्तियों को बनाने के चक्कर में जब पीडों की अंदादून कटाई होने लगी तो इस दिपपर रहना रापानुई के लिए मुश्किल हो गया कहा जाता है कि इसके बाद वो लोग इस आइलन को छोड़कर चले गए इसके चलते याद बनी मूर्तियों का काम अदूरा रह गया और जिने आस तक पुरा नहीं किया जा सका दोस्तों आप क्या सुचते इसके बारे में कमेंट सेक्षन में आपका ओपिनियन मुझे जरूर बताईए तो अब चले दोस्तों हम अमारे वीडियो की दूसरे पाट के बारे में बात करते हैं दोस्तों इस वीडियो में एक भालू बर्ब के उपर कड़ा है और उसके तीन बच्चे बर्ब पर चड़ने की कोशिश कर रहे है लेकिन चड़ नहीं पा रह है एक बच्चे चल नहीं पाता है तबी एक कार गुजरती है कार को जाता देख भालू अपने बच्चो की सुरक्षा को ध्यान रखती हुए उसकी पीछे दोडने लगता है तबी भालू नीचे उतर कर कार की पीछे दोडने लगता है आपको बता देगी यह वीडियो अमेरिका के मोंटेना शहर का है इस वाइरल वीडियो में आप देखेंगे सडक की किनारे भालू के बच्चे स्नो बैंक पर चड़ने की कोशिश कर रहे है भालू का सबसे छोटा बच्चा भाई बैनों की तुल्ला में बड़ी चलंग लगाने की कोशिश कर रहा है बच्चा नहीं चड लिखने के बाद एक यूजर्स ने लिखा पहले सीन में मुझे ये वीडियो बहुत क्यूट लगा लेकिन दूसरी सीन में मैं हैरान रहे गया वही दूसरी यूजर्स ने लिखा ऐसा लग रहा था कि जैसे बच्चा मां से मदद माग रहा हो और दूसरी पल बच्चे को करें उनको भी आप वाच कीजिए तो मैं मिलता आपको नेक्स टूडियो में कुछ ऐसे इंट्रेस्टिन टॉपिक के साथ तब तक लिए थैंक्स पर वाचिंग गुडबाय एंड टेक क्यार